अगर आपका भी XAMPP के अंदर जो MySQL है वो Unexpectedly बंद हो जाता है चलते चलते, ये एक ऐसी बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है जो अधिकतर XAMPP यूज़र के साथ आती है। तो देखिए आप यहाँ पर जब भी मैं इसको स्टार्ट कर रहा हूँ ये अचानक से बंद हो जा रहा है। आप इसको अनइंस्टॉल कीजिए, इंस्टॉल कीजिए, थोड़े टाइम बाद फिर से ये प्रॉब्लम इसकी आना चालू हो जाती है। और अगर आप बैकएंड में MySQL use कर रहे हैं तो ये प्रॉब्लम बहुत ही मुश्किल होती है। तो इसको सॉल्यूशन कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो आप पहले XAMPP folder के अंदर आ जाइए, जहाँ आपका इंस्टॉल है XAMPP, वहाँ MySQL में चले जाइए और एक आपको डेटा का फोल्डर मिलेगा। इसको पहले हम रीनेम करने वाले हैं। तो यहाँ सबसे पहले इसको हम डेटा अंडरस्कोर ओल्ड या जो नाम आपको देना है वो हम इसको दे देते हैं। ये हम सब इसलिए कर रहे हैं ये सब प्रोसीजर जिससे कि हमको अपना डेटा जो डेटाबेस है वो भी हमको बचा के रखना है। तो हम लोगों ने पहले इसको इसका नाम चेंज कर दिया। अब क्या करना है कि अब आप एक नया फोल्डर बनाइए डेटा के नाम से। ये डेटा के नाम से हमने फोल्डर बना लिया। अब क्या करना है, तो अब आ जाइए आप यहाँ आपको बैकअप नाम का फोल्डर मिलेगा। वो बैकअप के अंदर आपको एक देखना है कि I B one data, I B data one और ये सभी फाइल्स जो हैं आपको ये पूरी आप कॉपी कर लीजिए पहले तो। तो आपने पहले पूरी कॉपी कर लीजिए और कॉपी करने के बाद अब डेटा फोल्डर जो आपने नया बनाया है इसके अंदर इसको पेस्ट कर लीजिए। ठीक है, ये काम आपका हो गया। देखिए तो अब डेटा के अंदर ये आ गया और हमारे पास data dot data underscore old नाम का एक फोल्डर भी है। अब उसका क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ आप आइए डेटा अंडरस्कोर ओल्ड में और यहाँ आपको आपका डेटाबेस मिल जाएंगे। तो देखिए यहाँ जैसे यश डी बी नाम का फोल्डर है, ये मेरा डेटाबेस है। अगर आपके पास बहुत सारे डेटाबेस बने हुए हैं तो उन सभी के फोल्डर आपको अंदर से मिल जाएंगे। आपको क्या करना है, इन फोल्डर्स को उठाना है। आपको MySQL performance schema, P H P my admin ये सब छोड़ देना है। आपको सिर्फ डेटाबेस के फोल्डर उठाना है और चाहे तो ये नीचे के पूरे, पूरे फोल्डर भी आप उठा लीजिए, तो वो सब वहाँ पर ओवरराइट हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा कि सिर्फ आप डेटाबेस के फोल्डर उठाइए और इसको उठा के आप जो डेटा आपने फोल्डर बनाया था उसमें पेस्ट कर दीजिए। जैसे ही आप इसमें पेस्ट कर देंगे तो ये कुछ इस तरीके से आपका बन जाएगा। अब आपको क्या करना है, डेटा ओल्ड में कुछ फाइल्स होंगी, इनको मैं देख लेता हूँ पहले। तो यहाँ आपको आई बी डेटा वन नाम की फाइल मिलेगी और I B T M P one, इनको नहीं, लेकिन हमको आई बी डेटा वन से ही काम है। तो इसको आप कॉपी कर लीजिए और डेटा के अंदर इसको डाल दीजिए। ठीक है, ये अगर आपने वो वहाँ से कॉपी करके लाए तो रिप्लेस कर दीजिए उस फाइल को, कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी हमारा हो गया। देखिए जो प्रॉब्लम आती है वो आई बी डेटा वन से ही आती है। अब आप इसको XAMPP portal को फिर से स्टार्ट करते हैं, कंट्रोल पैनल को, तो देखिए MySQL हमारा ये रन चालू, रन होना चालू हो गया। ये रनिंग चल रही है, सक्सेसफुली रनिंग हो रहा है, है ना। तो इस प्रकार से आप इसका सॉल्यूशन निकाल सकते हैं XAMPP का। अब मैं इसको एक बार आपको दिखा देता हूँ, डेटाबेस ओपन करके इसमें जिससे कि हमको दिख जाए कि हमारे जो डेटाबेस उसके अंदर थे वो वो इसके अंदर विजिबल हैं या नहीं, जो स्कीमा अंदर बने हुए थे। देखिए आप एस डी बी नाम से हमने स्कीमा बना रखा था, तो ये इसके अंदर विजिबल है और ये सब इसके अंदर सही तरीके से काम कर रहा है। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक लाइक करें, सब्सक्राइब जरूर करके जाएं आप मेरे चैनल को, और भी ऐसे वीडियो पाने के लिए। Stay tune.